तो दीपावली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। वैसे मैं ट्रेडिंग सिखाता हूं तो हम ट्रेडिंग पे ही फोकस करेंगे। आज वीडियो थोड़ा यूनिक है क्योंकि एक नया कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूं। अगर आप हेवी लॉसेस में हो और उसे बुक करने की हिम्मत नहीं हो रही है तो मेरा एक कॉन्सेप्ट आप फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले आप हमारे यहाँ सेटअप पे आ जाइए। यहाँ पे आप देख सकते हैं बड़ी स्क्रीन है जहाँ पे निफ्टी का मल्टी टाइम फ्रेम का चार्ट लगा रखा है। एक टेबलेट लगा रखा है जहाँ पे हम वैसे मनी कंट्रोल से न्यूज़ थोड़ी बहुत कवर कर लेते हैं। उसके अलावा ये रहा हमारा एक मेन मैकबुक। इस मैकबुक से हम क्या करते हैं, सारे ट्रेड्स लेते हैं, सेटअप काम करता है। और एक एक्स्ट्रा लैपटॉप पड़ा है जिसका रेंडमली यूज़ करते हैं। न्यू कॉन्सेप्ट जो सिखाने वाला हूँ, अगर आपका बहुत हेवी लॉस चल रहा है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ हमारा आप लैपटॉप की स्क्रीन देख सकते हैं और अभी करंट पोजीशन देख लीजिए। हमारी यहाँ पर थोड़ी सी फ्यूचर्स की पोजीशन चल रही है जिसमें लगभग fifty two fifty three thousand का प्रॉफिट चल रहा है। हाँ, तो मैं आपको जो सिखाने वाला था, अगर आपका बहुत बड़ा लॉस हो चुका है और आप बुक करने से डर रहे हैं, जैसे मैं भी डरता हूँ, नॉर्मल सी बात है ह्यूमन बिहेवियर की। अगर आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पे आप देखिए अडानी विलमार, अडानी विलमार में आप अगर देखेंगे तो 93,000 का लॉस चल रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि सर लॉस तो बड़ा है, ऑब्वियसली अगर आप देखेंगे यहाँ पर 40 लाख हमारा यहाँ पे इन्वेस्टेड है और कुछ ऑर्डर्स की भी पोजीशन है। ये वाला जो हमारा पोर्टफोलियो है, ये पोर्टफोलियो लगभग हमारा 65 लाख का है। अब अडानी में बड़ा लॉस कैसे हुआ, क्योंकि अडानी के जो टेक्निकल एनालिसिस है वो मेरा परफेक्ट था, बट अडानी को सेल हो रहा है उस वजह से वीकनेस आया। बट अब ये लॉस है, ये मैं कम कैसे करूँगा, ये बुक कैसे करूँगा, मेरी साइकोलॉजी भी इम्पेक्ट नहीं हो और साथ ही साथ मैं लॉस भी बुक कर लूँ। तो मैंने एक न्यू मेथड का इन्वेंशन करा, उसे मैं वुड चिपिंग कहता हूँ। वुड चिपिंग क्या है, जैसे आपने किसी भी लकड़हारे को देखा होगा, जब वो पेड़ काटता है तो एक बार हथौड़ी मारने से पेड़ नहीं कट जाता, छोटे छोटे स्लाइस करता है तो कटता है। वैसे ही ये मेरा एक बड़ा पेड़ है जिसे मैं काटने जा रहा हूँ। अब आपको थोड़ा समझाता हूँ। यहाँ पे आप सबसे पहले क्या देख लीजिए कि हमारे पोर्टफोलियो पे देखेंगे, अगर अडानी का जो हमारा लॉस चल रहा है वो अभी 93,000 चल रहा है। अगर आप यहाँ अकाउंट्स पे आएंगे और अकाउंट्स पे आने के बाद मैं आपको पी एन एल पे लेके चलता हूँ और यहाँ पे हम नवंबर में आ जाएंगे, है ना। नवंबर में क्लिक करने के बाद हम आ जाते हैं 15 नवंबर को। 15 नवंबर को आ गए और यहाँ पे देखिए एम एफ एल है ना, इसमें मैंने लगभग 10,000 का प्रॉफिट बुक करा, कोटक में लगभग 1,400 का प्रॉफिट बुक करा चार्जेस कटने के बाद। और यहाँ पे आप देखिए ए डब्ल्यू एल में मैंने 6,000 का जो लॉस है यह बुक करा। अब इस लॉस को देख लीजिएगा थोड़ा सा, अब मैं आपको व्हाइट बोर्ड पे समझाने की कोशिश करूँगा। ये कॉन्सेप्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आ सकता है, तो प्लीज़ इसे एक बार अगर आप समझ गए तो आप लॉसेस से डरेंगे नहीं, क्योंकि लॉसेस गेम का पार्ट है। ओके, हम यहाँ बोर्ड पे भी आ गए। आशा करता हूँ कि ये वाला एफर्ट पसंद आएगा।
अब लॉसेज हैं, हो सकते हैं और कभी-कभी ह्यूज लॉसेस हो सकते हैं, जैसे हमारा अडानी में हुआ, बट इसे रिकवर कैसे करा जाए। अब जो अडानी का लॉस है वो बहुत बड़ा है, नॉर्मली इतना बड़ा होना नहीं चाहिए और एसएल लगाना चाहिए, बट एडवांस ट्रेडर ज़्यादातर एसएल यूज़ नहीं करते। और अगर आपका हो गया है, क्योंकि मान लीजिए मार्केट 20% डाउन खुला तो आप क्या करेंगे। अब मेरा मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए 1 लाख का लॉस हो चुका है, वैसे मान क्या लीजिए हो ही गया है। अब उसे मैंने 93,000 एक दिन में कर लिया। आप देखेंगे कि कल मैंने क्या करा था, दो बड़े-बड़े प्रॉफिट बुक करे, इसी के साथ छोटी सी क्वांटिटी में निकाल दिया। अब आपको बताता हूँ कि मैं बड़े लॉस को गायब भी कर दूंगा, साथ ही साथ मेरी साइकोलॉजी पे भी इम्पेक्ट नहीं होगा और मेरा लॉस भी रिकवर होगा कैसे। अब मेरा ये जो 1 लाख का लॉस है ना, इसमें मैंने अडानी विलमार में करा था, है ना, परफेक्ट चल रहा था, तब तक न्यूज़ नहीं आई थी कि कोई भी बेचने वाला है। अब इसमें मैंने जो शेयर खरीदे थे लगभग 1700 शेयर खरीदे थे, 1700 शेयर मेरे पास इसमें थे, 1700 शेयर में मेरा 1 लाख का लॉस चल रहा है। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं मल्टीपल नए ट्रेड्स तो लेता रहूंगा और यहाँ पे जो मेरा मार्जिन है, मेरा 6 लाख का कैपिटल ऑलरेडी लग चुका है इस ट्रेड में, है ना। अब मेरा मार्जिन ब्लॉक है, ये 6 लाख के कैपिटल से मैं ट्रेड भी नहीं कर पा रहा हूँ, साथ ही साथ मेरे पोर्टफोलियो में लॉस दिखा रहा है, जिससे मेरी साइकोलॉजी इंपैक्ट हो रही है। अब मैं क्या करूँगा, जब भी मैं दूसरे ट्रेड में प्रॉफिट बुक करूँगा, जैसे मान लीजिए किसी ट्रेड में मैंने 20,000 का प्रॉफिट बुक कर लिया, अब जैसे ही मैंने 20,000 का प्रॉफिट बुक करा है तो मैं क्या करता हूँ, 20,000 का प्रॉफिट बुक करते से ही मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, 10,000 का लॉस अडानी में बुक कर लेता हूँ। इससे होगा क्या, ये मेरा जो प्रॉफिट है 20,000 की जगह 10,000 होगा और यहाँ जो लो, लॉस है न, एक लाख, एक लाख की जगह 90,000 हो जाएगा। धीरे धीरे करते करते क्या होगा, ऐसे ही इसे मैं रिपीट करता रहूंगा 7 से 8 बार, तो एक महीने के अंदर ये मेरा लॉस है वाइप आउट हो जाएगा और ये अडानी का जो 1 लाख का लॉस है ये जीरो हो जाएगा और मेरा पूरा लॉस कवर हो जाएगा और मेरी साइकोलॉजी पे इम्पेक्ट नहीं होगा। बट अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें फ़ायदा क्या हुआ, अगर आप 1 लाख का लॉस बुक कर लेते और न्यू पोजीशन भी क्रिएट कर सकते। अब जैसे ही अगर मैं 1 लाख का पोजीशन बुक करता हूँ ना लॉस में, तो मैं दिन भर यही सोचने लगूंगा कि यार 1 लाख का लॉस हो गया, 1 लाख का लॉस हो गया, उससे रिकवरी करना मुश्किल होगी। बट डेली डेली अगर 10,000 का लॉस बुक करता रहूंगा 20,000 के प्रॉफिट के साथ, तो पोर्टफोलियो ग्रीन रहेगा और जो आपका मेंटल लेवल है, आपका मेंटल लेवल सेफ रहेगा। जब तक आपका मेंटल लेवल सेफ है ना, तब तक आप ये लॉस निकाल लोगे, जैसे मैंने आज भी निकाला। अब मैं आपको वापस से मोबाइल से करने की कोशिश, क्योंकि मैं लाइव दिखा रहा हूँ, इसका वेरीफाइड पीएनएल भी आपको दूंगा, क्योंकि बातें बोली नहीं जाती, बातें करी जाती है। सॉरी, हाँ। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे, अब मेरी ऑर्डर्स में जितनी भी न्यू पोजीशन देखेंगे ना, लगभग मैंने ऐसे ही एडजस्ट करी है जिससे मैं ये लॉस को गायब कर दूं। जैसे ये पेट्रोनेट है, पेट्रोनेट जैसे ही 20,000 के आसपास आएगा तो हम इसे कर देंगे। एस बी I card है, एस बी I card में वैसे अगेंस्ट पोजीशन ली है, एस बी I card मेरी मेन पोजीशन में भी ऐड है, तो एस बी I card का तो हम प्रॉफिट वहीं से बुक करेंगे। तो ऐसे कुछ पोजीशन है, जैसे ये जो हेवेल्स वाला प्रॉफिट है ना, हेवेल्स वाले प्रॉफिट को हम अडानी के साथ एडजस्ट करेंगे।
हम टीसीएस के प्रॉफिट को करेंगे और विप्रो करेंगे, ऐसे धीरे धीरे ये लॉस गायब हो जाएगा। अब ये मैं आपको इसलिए बताने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ न्यू बात नहीं है, बट इससे क्या होगा, आपका जो मेंटल प्रेशर है ना वो बना रहेगा और आप लॉसेस बुक भी कर लोगे और आपकी साइकोलॉजी पे भी इम्पेक्ट नहीं होगा। क्योंकि अगर आपने इसे फॉलो नहीं करा ना तो क्या होगा, आप एक लाख का जो डेंट लोगे ना वो तो चलो रिकवर हो जाएगा। एक लाख क्या है, बहुत छोटी मोटी बात है, मतलब मेरे पोर्टफोलियो के लिए एक लाख छोटी मोटी बात है, आपके पोर्टफोलियो के लिए वो एक लाख या तो एक करोड़ भी हो सकता है या दस हज़ार भी हो सकता है। तो वो आपके मेंटल प्रेशर पे इम्पेक्ट नहीं करना चाहिए। तो आप धीरे धीरे ऐसे डिसॉल्व करें। अगर ये मेरा न्यू एफर्ट अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको आज के जो ट्रेड है ना निफ्टी के, ऑब्वियसली अपने खुद के इंडिकेटर का आपको दिखाने वाला हूँ। हाँ, वैसे मैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना भूल गया, इस मेथड का फ़ायदा क्या है। जब आप धीरे धीरे करके लॉस बुक करते हो ना तो आपका जो कैपिटल है, कैपिटल रिलीज होता है। जैसे ही आपका छोटा छोटा कैपिटल रिलीज होगा, आप उसके अगेंस्ट में और ज़्यादा ट्रेड ले सकते हो और इस लॉस को जल्दी डिसॉल्व कर सकते हो। वैसे अगर आप ओवरऑल पूरा ही लॉस बुक कर लोगे तो आप ज़्यादा जल्दी ट्रेड ले पाओगे, बट वो आपकी साइकोलॉजी को इम्पेक्ट करेगा। यहाँ पे आपका बहुत जल्दी कैपिटल, सॉरी, बहुत जल्दी जो ब्लॉक्ड मार्जिन रहेगा, जैसे छः लाख का मार्जिन यहाँ पे ब्लॉक था, वो बहुत जल्दी लिक्विडेट होने लगेगा और उससे आप न्यू पोजीशन बना सकते हो, जिससे आपका लॉसेस और जल्दी रिकवर हो जाएगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो मैं बताना भूल गया।
तो चलिए अब मैं आपको अपना निफ्टी का ट्रेड बताता हूँ। यहाँ पे ये जो निफ्टी का ट्रेड मेरे इंडिकेटर से बना, अगर इसमें मैंने एक हज़ार का रिस्क लिया होता तो बारह हज़ार का प्रॉफिट हो जाता, और ये अभी लाइव आपको दिखाया। इतना प्रॉफिट क्यों हुआ? क्योंकि ऑल ऑफ सडन इतना बड़ा मोमेंटम आ गया है वीडियो रिकॉर्ड करने के बीच में ही। और इसके अलावा अगर मेरा दूसरा जो ट्रेड है वो है मेरा ये we guard का। We guard में अगर मेरा रिस्क होता एक हज़ार रुपये का, तो यहाँ पे जो मेरा प्रॉफिट है लगभग मेरा थ्री थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट ईजीली हो जाता है, क्योंकि यहाँ one is to three risk to reward का मिला है। अब दोनों ट्रेड मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। आज जो मैंने आपको वुड चिपिंग मेथड बताई है उसे थोड़ा सा थोड़ा लाइव बता देता हूँ। यहाँ पे जो टीसीएस चल रहा है ना, टीसीएस में आप देखिए कि टीसीएस में मैंने लगभग टेन थाउजेंड का प्रॉफिट बुक कर लिया है, क्योंकि मैंने लिमिट ऑर्डर लगा रखा था। अब यहाँ मेरा दस हज़ार का प्रॉफिट बुक हुआ है, तो मैं क्या करूँगा कि मेरा जो अडानी विलमार है ना, अडानी विलमार में मैं फिर से पाँच हज़ार का जो लॉस है वो बुक कर लूँगा, ताकि मेरा जो लॉस है वो धीरे धीरे कम होता रहे। जैसे हम यहाँ पर आ गए और अडानी विलमार पे आ गए। अब अडानी विलमार पे आप देखिए कि मैं यहाँ पर जाता हूँ और इसे सेल करता हूँ। लगभग मैं यहाँ पर क्या करूँगा, अस्सी क्वांटिटी है, अस्सी क्वांटिटी को मैं शेयर कर दूँगा, आ, क्या कर दूँगा, सेल कर दूँगा, क्योंकि कल भी लगभग मैंने अस्सी क्वांटिटी सेल करी है। हम यहाँ इसे क्या करेंगे, मार्केट प्राइस पे ही सेल कर देते हैं अस्सी क्वांटिटी को, जिससे हमारा लॉस है पाँच हज़ार का आज हमारा प्रॉफिट होगा।
सॉरी, अब ये लगेगा टी पिन, ये मैं बैकग्राउंड में डाल दूंगा, बट मैं आपको वही दिखाना चाहता था कि आज मैं अस्सी शेयर और कम कर दूंगा, जिससे हमारी ये जो क्वांटिटी है पंद्रह सौ नब्बे की जगह हम चले नब्बे शेयर शेयर कर देंगे ताकि हमारी क्वांटिटी पंद्रह सौ पे आ जाए। बट मैं सबसे पहले आपको निफ्टी का ट्रेड बताता हूँ। आज निफ्टी में बाय का ट्रेड ईजिली मिल रहा था। कैसे मिल रहा था, सबसे पहले आप देखिए कि हमारे इंडिकेटर ने बाय का सिग्नल दिया, बट बाय के सिग्नल से पहले इंडिकेटर को कैसे यूज़ करते हैं मैं डिटेल में ट्रेडिंग ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ, क्योंकि सभी लोगों को मेरा इंडिकेटर यूज़ करते नहीं आता, मैंने बनाया। तो यहाँ पे हमें इस कैंडल पर बाय का सिग्नल मिला। अब यहाँ पर आप देखिए बाय के सिग्नल की कुछ कंडीशन होना चाहिए कि ये जो कैंडल है सर्टेन पॉइंट से बड़ी नहीं होनी चाहिए। ये कैंडल आप देख सकते हैं यहाँ पर 40 पॉइंट की है, 40 पॉइंट हमारे रेडार में था, इसलिए मैंने इस कैंडल की क्लोजिंग पे एंट्री ली और ये जो ब्लू लाइन है यहाँ पे एसएल रखा। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्ट्राइक प्राइस लोग सिलेक्ट करने में कुछ गलती कर देते हैं। जैसे यहाँ पे आप स्पॉट की प्राइस देखेंगे तो nineteen thousand six eighty three rupee spot की प्राइस थी, जिस भी प्राइस पे आपकी निफ्टी चल रही। अब आप क्या कर सकते थे, यहाँ पे कॉल ऑप्शन बाय करना है बाय के डेट के लिए, यह तो क्लियर कट बाय है, तो मैं या तो नाइनटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी का कॉल ऑप्शन बाय कर सकता था या नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का। अगर सिक्स हंड्रेड का कॉल बाय करता तो मुझे ज़्यादा प्रॉफिट होता, बट ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में मुझे ज़्यादा रिस्क लेना पड़ता है, क्योंकि यह वाला जो ऑप्शन है ये मुझे थोड़ा सा महंगा पड़ता। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि हमें थोड़ा सा कम प्रॉफिट होता बट थोड़ा कम रिस्क होता, क्योंकि रिस्क वर्सेस रिवॉर्ड है, साथ साथ में चलते हैं। जितना ज़्यादा आप रिस्क लेंगे उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बढ़ते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने अंधा रिस्क ले लिया, अगर सिस्टमेटिक रिस्क होता है तो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि नाइनटीन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी से मुझे कितना प्रॉफिट हो सकता, क्योंकि मैंने जो ट्रेड लिया था वो नाइन थर्टी फाइव पे लिया था। तो अब मैं जाता हूँ एंजल वन पे, और एंजल वन पे nineteen thousand nineteen thousand six fifty का हम क्या कर लेते हैं, कॉल ऑप्शन का चार्ट ऐड कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पे चार्ट ऐड करके चार्ट को लगाते हैं स्क्रीन पे। नाइन थर्टी फाइव की जो कैंडल है उसकी क्लोजिंग पे मेरी एंट्री होगी। जैसे ये जो कैंडल है इस कैंडल की क्लोजिंग पे मुझे क्या मिलती, एंट्री मिलती। अब यहाँ पर देखिए मुझे यहाँ पर एंट्री मिल गई लगभग साठ रुपये पे, और इसने हाई कितने का मार दिया, अभी वन सिक्सटी का हाई मारा है। मतलब निफ्टी में ईजिली हंड्रेड रुपीज़ का जो मूव था ना वो कैप्चर हो रहा था। हंड्रेड रुपीज़ का मूव कैप्चर करना निफ्टी में बहुत बड़ी बात है। मैं बोल रहा हूँ कि इतना तो पॉसिबल भी नहीं होना चाहिए। अगर वन फोर्टी तक का भी प्रॉफिट है तो भी लगभग एट्टी रुपीज़ का मूव कैप्चर कर लिया इतना छोटे से रिस्क पे। तो आज निफ्टी में अच्छा खासा जो प्रॉफिट था ना हो जाता। रिस्क कितने का होता, लगभग थर्टी फाइव रुपीज़ तक हमारा रिस्क नहीं होता। हमारा रिस्क यहाँ पे था क्योंकि हमने ब्लू लाइन पे एसएल रखा था। आपको बता देता हूँ, हमारा एसएल अगर आप देख सकते हैं कि लगभग हमारा एसएल यहाँ पे था, कैंडल के लो पे नहीं था। कैंडल का लो लगभग थर्टी फाइव था, तो यहाँ पे लगभग पाँच रुपीज़ का मेरा जो रिस्क रहता इस ट्रेड में मेरा फाइव रुपीज़ का रिस्क रहता, जिसके अगेंस्ट में लगभग सौ रुपये। अब आप देख सकते हैं अभी तो मार्केट वन सेवेंटी पे चले गया है, तो मार्केट बढ़ता ही जा रहा है, तो बढ़िया प्रॉफिट चल रहा है। अब यहाँ पे ऐसा हो गया। अब options trading रिस्की हो सकती है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इक्विटी में भी ट्रेड कर सकता हूँ। अब इक्विटी में आज मैंने वी गार्ड में ट्रेड लिया, फर्स्ट कैंडल की क्लोजिंग पे एंट्री करी और लो पे सेल रखा और यहाँ से लेके मैं मार्केट यहाँ तक गया। इंडिकेटर ने भी पहली कैंडल पे ही बाय का सिग्नल दिया, बट ये स्टॉक को सिलेक्ट कैसे करा, वैसे सिलेक्शन मैं अपने कोर्स में सिखाता हूँ डिटेल में, यहाँ पे सारी चीज़ें सिखाना पॉसिबल नहीं है, बट बहुत कुछ आपको सिखाना चाहूँगा मैं। जैसे आज मैंने आपको वुड चिपिंग भी सिखाई, आप बताइएगा आपको वो एफर्ट कैसा लगा। सॉरी, हम यहाँ पर आ जाते हैं। मैकबुक में हम विंडोज़ चला रहे हैं क्योंकि हमारा ये जो सॉफ्टवेयर है ये बहुत ज़रूरी है। थोड़ा सा आज शेर खान लेक कर रहा है, क्या पता क्यों, आप भी बताइएगा। यहाँ पे आपको बताऊंगा we guard हमने सिलेक्ट कैसे करा, उसके लिए यहाँ पे आप आ जाइए और ये देख सकते हैं आप we guard. We guard आपको दिख रहा है। We guard के पास में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दिख रही होगी वो आपको दिख रही है ओ एल। ओ एल का मतलब होता है ओपन लो। हम ऐसे ही stocks में ट्रेड करते हैं। पहले हमने बाय के, आज मार्केट बुलिश था तो बाय का ट्रेड लिया, अगर बेयरिश होता तो सेल का ट्रेड लेते। अब बाय के ट्रेड में भी we guard को सिलेक्ट क्यों करा, क्योंकि ये ओपन लो था। इसके साथ कुछ और कंडीशन होती है कि परसेंटेज कितने होते हैं, इंडिकेटर ने कब सिग्नल दिया, वो सभी मैं आपको ट्रेनिंग में सिखाता हूँ, तो वो वहाँ पे भी सिखाने का ट्राई किया गया है। बट यहाँ पे अब आ जाइए आप we guard पे। इसलिए हमने क्या करा, जैसे ही हमें फर्स्ट कैंडल पे ही बाई का सिग्नल मिल चुका था, इसलिए हमने फर्स्ट कैंडल की क्लोजिंग पे एंट्री करी और लो और ब्लू लाइन दोनों सेम जगह, इसलिए हमने यहाँ पे सेल रखा। अगर यहाँ पे मेरा एक हज़ार का रिस्क होता तो लगभग जो प्रॉफिट है तीन हज़ार से भी ज़्यादा का हो जाता। बट मैक्सिमम प्रॉफिट छोड़िए, अगर मैं प्रॉफिट रिस्क से डबल भी कर लेता, एक हज़ार के रिस्क पे दो हज़ार का प्रॉफिट तो भी सफिशिएंट है, जो हमें इजीली यहीं पे हिट हो जाता। तो इस प्रकार से stocks में भी प्रॉफिट था और निफ्टी में भी आज ज़बरदस्त प्रॉफिट हो गया, क्योंकि ऑल ऑफ सडन अच्छा खासा मोमेंटम आ गया। तो ऐसे हमने दोनों में ट्रेड करे। अब मैं आपको निफ्टी का एनालिसिस करने का कुछ बताता हूँ कि निफ्टी में इन फ्यूचर क्या हो सकता है। ये टिप्स और रिकमेंडेशन नहीं है, ये एनालिसिस है कि कैसे आप कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट जा रहा है तो इसका कोई भी आपको चार्जेस नहीं लगेगा। बट इन फ्यूचर निफ्टी में क्या हो सकता है और मेरा एनालिसिस क्या कह रहा है। अभी मैं निफ्टी में अगर आप देख सकते हैं तो मेरी बाइंग तरफ पोजीशन बनी है। क्लियर सी बात है क्योंकि सारे ही ट्रेड मेरे बाई के हैं एक्सेप्ट वन ट्रेड जो है हिंद पेट्रो। हिंद पेट्रो में हमने आज ही ट्रेड लिया था। हिंद पेट्रो को अगर आप देखेंगे तो हमने सेल कर रखा है, जिसमें लगभग दो हज़ार का प्रॉफिट चल रहा है। वीडियो जब मैं रिकॉर्ड कर रहा था, आपको वुड चिपिंग दिखा रहा था, तब लगभग यहाँ पर चार हज़ार का लॉस चल रहा था। हिंद पेट्रो बेयरिश होगा क्योंकि हिंद पेट्रो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, उस पर कभी और डिस्कस करेंगे, बट मैं आपको एनालिसिस करना सिखा रहा था। ये प्रॉफिट आपके कब काम में आएगा, जब आपको एनालिसिस करते आएगा। जैसे निफ्टी है, निफ्टी अभी नो ट्रेडिंग रेंज जोन में आ चुकी है। आ, क्यों कह रहा हूँ ऐसा आपको बताता हूँ। सबसे पहले निफ्टी इस पोजीशन पे है जहाँ पे है निफ्टी 19,786 पे आ चुकी है। ये हमारी स्पॉट प्राइस है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अगर आप बाई की पोजीशन लेंगे, अगर यहाँ पे कोई भी एक बाई की पोजीशन ट्रेडर बनाता है तो क्या होगा, यहाँ पे उसका जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि आप स्टॉप लॉस कहाँ पे रखेंगे।
अगर आप ट्राई भी कर सकते हैं तो भी आप 19,700 की रेंज पे स्टॉप लॉस रखेंगे, जो टेक्निकली करेक्ट नहीं रहेगा। टेक्निकली करेक्ट स्टॉप लॉस लगभग आपका यहाँ आ जाएगा 19,650 का, और यहाँ से आपको प्रॉफिट कितना हो सकता है, सिर्फ यहाँ तक 19,850 का। आप मतलब अस्सी रुपये कमाने के लिए डेढ़ सौ रुपये का रिस्क ले रहे हैं। रिस्क वर्सेस रिवॉर्ड पॉइंट में ये सेंस नहीं बना रहा है। और यहाँ से हम सेल का भी ट्रेड नहीं ले सकते। सेल का ट्रेड क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि मार्केट का जो रेजिस्टेंस है, मार्केट यहाँ से भी सत्तर अस्सी पॉइंट ऊपर जाते दिख रहा है। अगर यहाँ से मैं सेल का ट्रेड लूँगा तो अननेसेसरी यहाँ से मार्केट यहाँ तक जाएगा अपसाइड, और थोड़ा बहुत भी इसने ब्रेकआउट दे दिया तो मेरा रिस्क ज़्यादा बढ़ जाएगा, और जैसे मार्केट नीचे आएगा तो मैं कॉस्ट टू कॉस्ट निकल पाऊँगा या दो तीन हज़ार का लॉस होगा। तो यहाँ से बाई का लेने का भी सेंस नहीं बन रहा है क्योंकि रिस्क ज़्यादा है, और सेल का ले नहीं सकते क्योंकि मार्केट अभी बेरिश पॉइंट नहीं बना रहा है। तो आपको यह जानना ज़रूरी है कि कब मार्केट में ट्रेड बनता है कब नहीं। अब ट्रेड कब बन सकता है? जब मार्केट ये 850 रेंज पे पहुँचेगा। 850 रेंज पे पहुंचने पे भी मार्केट में ट्रेड क्यों बनेगा? क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मार्केट ने जो मोमेंटम दिया है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक मार्केट ने एक अच्छा खासा मोमेंटम दिया है जहाँ रिट्रेसमेंट नहीं आया। अब मार्केट जैसे ही यहाँ तक पहुँचेगा तो मैं क्या प्लान कर रहा हूँ, मैं लगभग प्लान कर रहा हूँ कि मार्केट आ जाए बीस हज़ार की रेंज के आसपास, 19,990 से लेके 20,000 की रेंज में आ जाएगा। और यहाँ पे जब बेरिश शाइन करेगा तो मैं थोड़ा सा सेल का ट्रेड लूँगा जहाँ से मैं डेढ़ सौ पॉइंट का मोमेंटम है वह कैप्चर कर पाऊँगा। बट अभी मार्केट बुलिश लग रहा है, बाय का ट्रेड नहीं ले सकते क्योंकि रिस्क ज़्यादा हो जाएगा, उसके कंपैरिजन में प्रॉफिट कम मिलेगा। जब मार्केट इस रेजिस्टेंस को हिट करेगा तब हम ट्रेड करेंगे। बाकी जो इंट्राडे के ट्रेड है, इंट्राडे के ट्रेड लेना ईजिली है क्योंकि हम सेम डे में ही एग्जिट कर सकते हैं, जो हम अपने इंडिकेटर के अकॉर्डिंग ले लेते हैं।
अगर आप सभी लोग इंडिकेटर परचेस करते हैं तो आपको क्या-क्या मिलता है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको मेरे दो इंडिकेटर मिलेंगे जो आपने वीडियो में देखा, पर्सनली मैं खुद इन्हें ट्रेडिंग में यूज़ करता हूँ। दोनों इंडिकेटर आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेंगे और इंडिकेटर हर महीने अपडेट होता है, आपको अपडेट भी लाइफ टाइम तक मिलेगा विदाउट एनी एडिशनल कॉस्ट। जो इंडिकेटर है, अब आप सोच रहे होंगे उन्हें यूज़ कैसे करना है, तो यूज़ करने के लिए आपको पूरी वीडियो ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जाएगी विदाउट एनी कॉस्ट। आपको वीडियो ट्रेनिंग में सिखाया जाएगा इंडिकेटर को यूज़ कैसे करना है। और ये जो इंडिकेटर है मेरा फ्री सॉफ्टवेयर पे चलता है, आपको कोई भी पेड सॉफ्टवेयर नहीं खरीदना होगा इंडिकेटर यूज़ करने के लिए। मेरे इंडिकेटर को आप stocks में, निफ्टी में, बैंक निफ्टी में, कमोडिटी में, फॉरेक्स में और क्रिप्टो में हर जगह पे यूज़ कर सकते हैं। इंडिकेटर की अभी जो प्राइस है वो two four nine nine rupees चल रही होगी। अब आपको पेमेंट कैसे करना है मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, पर उससे पहले मैं आपको यह बताना चाहूँगा जितने भी यूजर्स हैं जिन्हें ट्रेडिंग का टी भी नहीं आता वो मेरे ट्रेडिंग कोर्स को परचेस कर सकते हैं। कोर्स की भी प्राइस मैंने two four nine nine rupees रखी है। कोर्स भी आपको लाइफ टाइम के लिए मिलेगा। कोर्स में आपको बेसिक से एडवांस लेवल तक ट्रेडिंग सिखाई जाएगी, candle stick, chart pattern, price action, ये सारी चीज़ें सिखाई जाएगी। तो अगर आपको ट्रेडिंग का टी भी नहीं आता तो आप पहले कोर्स लीजिए, तो आप मेरी तरह प्रोफेशनल ट्रेडर बन जाएंगे। उसके बाद अगर आप इंडिकेटर को यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट होगा, क्योंकि जिस लेवल की मैं ट्रेडिंग सिखाऊंगा उस लेवल की कोई नहीं सिखाएगा। ये जो प्राइस मैंने टू फोर नाइन नाइन रखा है, मैं एक आपके लिए कॉम्बो ऑफर लाया हूँ जहाँ आपको मैं इंडिकेटर प्लस कोर्स दोनों दूंगा।
अभी इसकी प्राइस मैंने फोर थाउजेंड करा। अगर आप अलग अलग खरीदते हैं इंडिकेटर और कोर्स तो आपको फाइव थाउजेंड का पड़ेगा। यहाँ आपको दोनों चार हज़ार के अंदर पड़ जाएगा। और जितने भी मेरे यूजर्स हैं जो प्रॉफिट करते हैं मेरी तरह, वो इस कॉम्बो प्लान को लेते हैं, क्योंकि यहाँ मैं आपको ट्रेडिंग भी सिखाता हूँ और इंडिकेटर भी प्रोवाइड करता हूँ, तो आप बहुत ही एडवांस लेवल के ट्रेडर बन जाते हैं। तो मेरी रिकमेंडेशन यही है कि अगर आप मेरी तरह प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो आप इस कॉम्बो प्लान को लीजिए, आपको ऑफर भी मिलेगा तो थोड़ा सस्ता भी पड़ जाएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप परचेस कैसे कर सकते हैं। तीनों को परचेस करने का मेथड सेम है। यह जो मेरा नंबर दिख रहा है आपको, यह मेरा नंबर फ़ोन पे पे है, पेटीएम पे है और गूगल पे पे है। आप क्या कर सकते हैं, आप इस नंबर पर पेमेंट कर सकते हैं जो भी प्लान आपको परचेस करना हो। तो आप फ़ोन पे, पेटीएम या गूगल पे का यूज़ कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, इस नंबर पर पेमेंट कर देंगे इन मेथड का यूज़ करके। और ये जो पेमेंट है, पेमेंट का स्क्रीनशॉट आप मुझे व्हाट्सएप पे भेजेंगे। यही नंबर मेरा व्हाट्सएप पे। जैसे ही आप पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो जो भी आपने प्लान परचेस करा होगा, कॉम्बो प्लान, ट्रेडिंग कोर्स या इंडिकेटर, मैं आपको वो प्रोवाइड कर दूंगा विद इन वन मिनट। तो आप ओवरऑल बहुत अच्छे ट्रेडर बन सकते हैं। और प्लीज़ आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए, कॉल मत कीजिए।
आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस प्रकार का कंटेंट आगे भी आपको देखने को मिलेगा डेली ही।